बंगाल की चुनावी खिचडी में धर्म का भी जबर्दस तड़का लग रहा है। वोट की जंग में नेता अपने अपने देताओं के नाम पर युद्गोश कर रहे हैं। बीजेपी ने जैश्री रान से टीमसी को घेरा तो ममता बैनर जी की पार्टी देवी दुर्गा और सरस्वती की नाम पर ललका रही है। बंगाल के चुनाव में धर्म युद्ध शिरू हो गया। भगवान राम मा दुर्गा की बाद विद्ध्या की देवी सरस्वती जी पर भी सियासी जंग होने लगी है। चुनावी कर्म में धर्म का शंकना तो पहले ही हो चुका था। लेकिन इंडिया तुदे कॉंक्लेट के मंच पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीग खोश के बयान से इसमें और उबाल आ गया। जैश्री राम की नारे से ममता सरकार को घेरते हुए दिली भोश इस कदर डिरेल हुए कि दुर्गा पर नया इतिहास गणने लगे। उनके शब्द और तर्क लक्षमन रेखा लांगते चले गए। भगवान राम की बात करते करते हुमाद दुर्गा पर ऐसा बोल गए कि सियासी तूपान ही खड़ा हो गया। टीमसी ने से हाथो हाथ लपक लिया, इसे महिलाओं का अपमान धहरा दिया। बंगाल में दुर्गा पूजा सबसे बड़ा त्योहार है। देवी दुर्गा बंगाल के लोगों के दिलों में बसती है। ऐसे में टीमसी ने दिलिव घोश के बयान को हाथ हूँ हाथ लपक लिया। ममता बनर जी के भतीजे अभिशेक बनर जी ने तो चुनावी मन से इस बयान को महिलाओं के अपमान से ही जोड़ दिया। जैश्री राम के नारे से बैक फूट पर आई त्रिन मूल देवी दुर्गा को लेकर फ्रंट फूट पर आ गई है। तो बीजेपी को सफाई पर उतरना पड़ा। बंगाल बीजेपी ने ट्वीट कर त्रिन मूल पर ही दिलिप घोष के बयान को तोड मरोड कर पेश करने का रोप लगाया। जो मुस्लिम तुष्टी करन के एटीमसी दुर्गा विसर्जन को रोक रही थी आज अज जानक उन्हें मादुर्गा की याद आ गई। टीमसी दिलिप घोष के बयान को घलत तरीके से पेश करना बंग करे। मुस्लिम तुष्टी करन का आरोप लगा कर ममता को घेरने वाली बीजेपी राम बनाम दुर्गा में फस गई। तिर्मूल अब इस पूरे मसले को छोड़ने के मूड में नहीं है। अब देखना है कि बीजेपी इसकी काड कैसे निकालती है। कॉलकत्ता से अनुपम मिश्रा के साथ आज तक वीरोग।